Hello friends, welcome back to BodhisattvaPCS. My dear friend, 68 BPSC preliminary examination conclude हो चुका है। आप सब लोग अब सेटल डाउन हो चुके होंगे, जिनका आसपास सेंटर होगा वो अपने घर और क्वार्टर्स को पहुंच चुके होंगे, और जिनको थोड़ा सा दूर सेंटर दे दिया है वो रास्ते में होंगे लेकिन शांत होंगे। देखिए अभी इस वीडियो में थोड़ा सा वीडियो अपलोड करने में देर हो गया कुछ इमरजेंसी के वजह से। देखिए इस वीडियो में हम क्वेश्चंस का आंसर देखेंगे, क्वेश्चंस का एनालिसिस करेंगे और साथ में अंततोगत्वा कट ऑफ के बारे में चर्चा करेंगे कि इस बार 68 बीपीएससी प्री के लिए कट ऑफ कितना जा सकता है। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं विदाउट किसी फर्दर डिले। पहला प्रश्न जो है, कंकाल के वे हिस्से जो हड्डियों की तरह सख्त नहीं होते हैं और जो मोड़े जा सकते हैं वे क्या कहलाते हैं? तो आप सबको पता होगा कार्टिलेज। इस बार साइंस का जो प्रश्न है ना, सारे प्रश्न जो है एनसीईआरटी से उठाया है इन्होंने। ऑब्वियस कुछ क्वेश्चन आपको हर एक बुक में मिल सकते हैं, बट मेजर सब क्वेश्चन जो है एनसीईआरटी से इन्होंने लिया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि लाइकेन में एक क्लोरोफिल युक्त पार्टनर एक साथ रहते हैं। आप सबको पता है कि आ, ये इसको क्या बोलते हैं, शैवाल एवं अलगी एवं फंगस। ठीक है, आ, इसमें इन इन ये दोनों जो हैं कॉम्प्लेक्स लाइफ फॉर्म होते हैं जिनमें सिम्बायोटिक सिम्बायोटिक पार्टनरशिप होता है। आप सबको पता होगा, आप सबने पढ़ रखा होगा, एनसीईआरटी छठी सातवीं कक्षा के बुक में दिया रहता है। देखिए ये जो प्रश्न है ना, ये पता नहीं कुछ ज़्यादा ही एनालिटिकल है, एंगल बैठने का एंगल के हिसाब से पूछ रहा है कि मादा एनोफिल्स और मादा क्यूलेक्स से अलग किया जा सकता है जा सकता है क्योंकि यह बैठती है। इस प्रश्न में मैं ज़्यादा श्योर नहीं हूँ तो मैंने इसे छोड़ दिया है। ठीक है, आप लोगों को यदि पता है तो नीचे कमेंट करके बताओ। शरीर की प्रतिरोधक क्षमता से जुड़ा सबसे महत्वपूर्ण कोशिका प्रकार है। देखिए आप सभी को पता है कि डब्ल्यू बी सी जो है मतलब श्वेत रक्त कणिका, ये हमारे शरीर में प्रतिरोधक क्षमता विकसित करती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता। तो इसको इसका कई नाम है, न्यूट्रोफिल्स, ल्यूकोसाइट, इसके कई प्रकार होते हैं जिसमें लिम्फोसाइट भी आता है। तो देखिए यदि इन्होंने लिम्फोसाइट को माना है डब्ल्यू बी सी, न्यूट्रोफिल्स और ल्यूकोसाइट के अलावा, तो अब तो इसका आंसर सी होगा, नहीं तो यदि लिम्फोसाइट का जो इसका प्रकार है डब्ल्यू बी सी का, उसके कोशिकाओं का, तो इनको यदि नहीं माना है तो डायरेक्ट इसका आंसर ई होना चाहिए। ये भी थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। क्वेश्चंस काफ़ी एनालिटिकल हैं, क्वेश्चन मॉडरेट हैं, क्वेश्चन हार्ड हैं, कुछ ही क्वेश्चन ऐसे हैं जो आसान हैं। मानव शरीर की मांसपेशियों के बारे में निम्न में से कौन सा कथन जो है गलत है?
मांसपेशियां केवल हड्डी को धक्का दे सकती हैं। देखिए, मैं जब पढ़ा रहा था कि टाइप ऑफ क्वेश्चंस कितने तरीके का पूछ सकता है, काफ़ी एनालिटिकल प्रश्न होने वाला है इस बार, तो जिन लोगों ने फॉलो किया होगा वो माइंडसेट काफ़ी अच्छा प्रश्न करके आए होंगे, कोई ज़्यादा भी टफ नहीं था प्रश्न, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें जो है इसको हम एलिमिनेशन मेथड से ही निकाल के हम अपने आंसर तक पहुंच सकते हैं। जैसे देखिए, मांसपेशियां केवल हड्डी को धक्का दे सकती हैं, तो ये जो केवल वर्ड है ना, ये अपने आप में ही अतिरेक है। तो मैंने बताया था कि ऐसे वर्ड्स होते हैं तो उनके ज़्यादा चांसेज होते हैं, 99.9% चांसेज होते हैं वैसे ऑप्शन के गलत होने के। तो ये पहला ऑप्शन तो डायरेक्ट ही गलत है। तो और जांच लेते हैं कि और भी ऑप्शंस गलत हैं या सही हैं। मांसपेशियां जोड़े में काम करती हैं, सिकुड़ने पर मांसपेशियां छोटी, सख्त और मोटी हो जाती हैं, बी सी सही है, ठीक है। इसका सही ऑप्शन ऑप्शन जो है पाँच का ए होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न छः नंबर प्रश्न है। इसमें देखिए कुछ ऐसे प्रश्न हैं जो ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, मैं इस प्रश्न का उत्तर नहीं ढूंढ पाया हूँ, आपको पता है तो इसका नीचे कमेंट करके बता सकते हो। पहला अगला प्रश्न है, ध्वनि की तीक्ष्णता किसके द्वारा मापी जाती है? आप सभी को पता है फ्रीक्वेंसी के द्वारा मापी जाती है, तो फ्रीक्वेंसी इसमें कहीं नहीं दिया हुआ है, इसका सही आंसर ई होगा, ऑप्शन ई सही है, ठीक है। आठवां नंबर प्रश्न है कि इसमें कह रहा है कि निम्न में से कौन सा फोटो इलेक्ट्रिक उपकरण डिजिटल अनुप्रयोगों के लिए सबसे उपयुक्त है? तो ये फोटो उत्सर्जक तो है ही, साथ साथ फोटो वोल्टिक सेल भी है, तो इसका सही आंसर जो है बी और सी होगा, ठीक है। बी बी और सी डी होगा, मतलब उपयुक्त में से एक से अधिक। अगला <clears throat> अगला प्रश्न है, बॉल बेयरिंग का उपयोग स्थैतिक घर्षण को निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तित करने के लिए किया जाता है? रोलिंग घर्षण में परिवर्तित करने के लिए किया जाता है, ठीक है। देखिए ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। फुटबॉल के खेल में एक गोल गोलकीपर फुटबॉल को गोल में पकड़ने के बाद अपने हाथों को पीछे की ओर खींचता है। यह गोलकीपर को किस प्रकार सक्षम बनाता है? संवेग की दर को कम करने में, ठीक है, ताकि चोट वगैरह नहीं लगे। ऑब्वियस जब आप क्रिकेट भी खेलते हो ना तो उसमें भी बॉल कैच करते हो तो कैच करके पीछे खींचते हो हाथ, ठीक है। हमें टेक्निक बताई जाती है कि पीछे खींचो, चोट कम लगेगा। तो वो संवेग, जो बॉल का संवेग होता है और जो परिवर्तन की दर होती है, बॉल के संवेग परिवर्तन की दर, उसी के रेट को कम करने के लिए ऐसा किया जाता है। ये एक टेक्निक है जो कि फिजिक्स पे आधारित है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। निम्न में से कौन सा एक रेडियोधर्मी तत्व के द्वारा उत्सर्जित धनात्मक रूप से आवेशित कण नहीं है? कोई रेडियोधर्मी तत्व जो है, एलिमेंट जो है, अल्फा, बीटा, गामा, ठीक है।
ये आ, मतलब किरण किरणों को आ, मतलब रेज को जो है ये उत्सर्जित करता है, ये मतलब कण कहिए उत्सर्जित करता है, ठीक है। तो कैथोड किरण तो बिल्कुल नहीं होगा। बीटा किरण देखिए अल्फा पे जो है ना पॉजिटिवली चार्ज होता है, अल्फा पॉजिटिवली चार्ज होता है, बीटा नेगेटिवली चार्ज होता है और गामा जो है ये न्यूट्रल होता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर जो है अल्फा किरण हो जाएगा, ऑप्शन सी। बारह नंबर प्रश्न कह रहा है कि केंद्राभिमुखी बल किसके लिए जिम्मेदार है? तो वस्तु को वृत्ताकार पथ पर गतिमान रखने के लिए जिम्मेदार है। आसान प्रश्न है, इजी प्रश्न है। निम्न में से किस ऊर्जा परिवर्तन में घर्षण बल शामिल होता है? देखिए कहीं भी जब ऊष्मा ऊर्जा उत्पन्न होती है उसमें घर्षण बल की हो, शामिल होने की संभावना रहती है। तो गतिज ऊर्जा से ऊष्मा ऊर्जा का परिवर्तन, ठीक है। रासायनिक ऊर्जा से ऊष्मा ऊर्जा नहीं, गतिज ऊर्जा से ऊष्मा ऊर्जा परिवर्तन, ठीक है, क्योंकि घर्षण के लिए सतह का मिलना जरूरी है ना, रसायन में तो ऐसी चीजें नहीं होती है। एक बस सीधे रास्ते पे चल रही है और अचानक दाईं ओर एक तेज मोड़ आता है तो बस में बैठे यात्री बाईं ओर झुकेंगे, ठीक है। आ, अगला प्रश्न है कि एक एक संगीत कार्यक्रम में आर्केस्ट्रा बजाने से पहले एक सितार वादक तनाव को समायोजित करने की कोशिश करता है और स्ट्रिंग को उपयुक्त रूप से बांधता है। ऐसा करके वह ठीक रूप ठीक करने की कोशिश करता है। देखिए स्ट्रिंग को जो टाइट करते हैं ना तो वो समायोजित करता है ताकि विभिन्न फ्रिक्वेंसी पे आवाज़ को उठा निकाला जा सके। तो अन्य वाद्य यंत्रों की आवृत्ति के साथ सितार स्ट्रिंग की आवृत्ति, ठीक है। ये कॉम्प्लिकेटेड है, बच्चे समझने में दिक्कत कर देते हैं, लेकिन इसका सही आंसर ए होगा, ठीक है। सोलह नंबर प्रश्न, पदार्थ के एक रूप का कोई निश्चित आकार नहीं होता है लेकिन एक निश्चित आयतन होता है। पदार्थ के इस रूप का एक उदाहरण है। तो देखिए कार्बन स्टील क्या है, ये सॉलिड है, सॉलिड का ऐसा वो नहीं है, ये जो प्रॉपर्टीज बताया गया है ना ये लिक्विड की प्रॉपर्टीज है। तो यहाँ क्रिप्टन जो है गैस है और मिट्टी का तेल लिक्विड है, तो इसका सही ऑप्शन जो है सी होगा। आ, कुछ धातु ऑक्साइड अम्ल और क्षार के साथ अभिक्रिया कर नमक और पानी बनाते हैं, उन्हें उभयधर्मी ऑक्साइड कहते हैं। तो उभयधर्मी ऑक्साइड जो एक ही साथ अम्ल और क्षार दोनों से अभिक्रिया करते हैं उन्हें उभयधर्मी ऑक्साइड कहते हैं। तो A L two O three और जिंक ऑक्साइड जो है इसके उदाहरण हैं। कौन सी गैस अपने ग्रीन हाउस प्रभाव से ग्लोबल वार्मिंग में योगदान देती है? तो कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन दोनों हो जाएगा, उपयुक्त में से एक से अधिक, डी ऑप्शन इसका सही होगा। 19 नंबर प्रश्न कह रहा है कि अम्ल धातु कार्बोनेट से अभिक्रिया कर, देखिए ये CO2 और वाटर रिलीज करते हैं, H2O release करते हैं, ठीक है। तो इसका सही ऑप्शन जो है सॉरी बी हो जाएगा, CO2।
ये जो है ऑक्जेलिक अम्ल का ये मतलब ये फॉर्मूला है ट्वेंटी नंबर, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा बी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न जो है वह कह रहा है कि आपको तीन परख नलियां दी गई हैं, उनमें एक में आशुत जल है और दो में से एक में अम्लीय विलयन और दूसरे में क्षारीय विलयन, किसमें लाल लिटमस पत्र नीला हो जाएगा? तो ऑब्वियस इस प्रॉपर्टीज ऑफ बेस, तो क्षार इसका सही आंसर होगा। एसिटिक अम्ल की गंध किसके समान होती है? सिरका से में एसिटिक अम्ल पाया जाता है तो सिरका के समान होगी। बाईस का ये। तेईस, शुष्क एच सी एल गैस जो है शुष्क लिटमस पत्र का रंग क्यों नहीं बदलती? ठीक है, क्योंकि देखिए इसमें ना जब ये शुष्क रहती है तो इसमें S three O plus ion नहीं पाया जाता है, ये अक्वस फॉर्म में रहती है, अक्वस सॉल्यूशन में रहती है, तब ये पाया जाता है, ये रिलीज करती है और ये लिटमस पत्र का रंग बदल देती है। तो इसका सही ऑप्शन जो है सी होगा, कोई S S three O plus ion मौजूद नहीं होंगे, लिटमस केवल जो है S three O plus ion की उपस्थिति में रंग बदलता है। ठीक है, आ, अगला जो प्रश्न है विषम का पता लगाएं। देखिए फल का पकना, सीमेंट की सेटिंग और कोयले का जलना, ये तीनों जो है एग्जाम्पल है रासायनिक परिवर्तन के। तो ये जो है क्योंकि रासायनिक परिवर्तन में क्या होता है, चीज़ों को फिर से रिवर्स नहीं किया जा सकता है, तो पके हुए फल से आप कच्चे फल नहीं बना सकते हैं। सीमेंट अगर सेट हो जाए तो उससे फिर आ, सीमेंट नहीं बना सकते हैं। कोयले का जलना, कोयला जल के अगर राख हो जाए तो फिर आप जो है उसको कोयले में परिवर्तित नहीं कर सकते हो। तो तीनों एग्जाम्पल्स हैं केमिकल चेंजेस के, तो तीनों समान है, विषम इसमें कोई नहीं है, ऑप्शन ई होगा सही। हीरे और ग्रेफाइट के बारे में कौन सा कथन सत्य है? ठीक है, देखिए इनकी विद्युत चालकता समान होती है, बिल्कुल नहीं। इनके पास क्रिस्टल संरचना है, उनके पास समान क्रिस्टल संरचना है, बिल्कुल नहीं। उनके पास समान डिग्री की कठोरता है, बिल्कुल नहीं। उपयुक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन बार बार पूछता है, थोड़ा बहुत ऑप्शन इधर उधर करके। आ, किसमें परिवर्तन के कारण रंध्र खुलते या बंद होते हैं? देखिए इसमें जो कोशिकाओं में पानी की मात्रा पे ये जो है डिपेंड करते हैं, तो इसका सही ऑप्शन सी हो जाएगा। क्लोरोफिल सूर्य के प्रकाश के डैश तरंग दैर्ध्य को अवशोषित करता है, लाल और नीला। ठीक है, ध्यान में रखिएगा। निम्न में से कौन सा मेल सही नहीं है? देखिए पर्णवृत्त वाला पहले ही सही नहीं है, दिख रहा है। पत्ते को, पत्ती को तने से जोड़ता है, नहीं, पत्ती को ये जो है ना लीफ ब्लेड को, लीफ ब्लेड को जो है बेस ऑफ लीफ से जोड़ता है, तो ये पर्णवृत्त सही नहीं है। बाकी ये दोनों बी और सी ऑप्शन सही हैं, तो इसका सही ऑप्शन जो है ए होगा। सक्शन पूल के कारण पेड़ों में पानी बहुत ऊंचाई तक पहुंच जाता है, जिसका कारण है वाष्पोत्सर्जन।
अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा क्लोरोप्लास्ट का एक लक्षण है जो स्वप्रकृति के योग इसे बनाता है? देखिए मेरे हिसाब से डीएनए और आरएनए दोनों होना चाहिए, ठीक है। इसका ऑप्शन बी भी हो सकता है, केवल डीएनए, लेकिन मेरे हिसाब से डीएनए और आरएनए दोनों होना चाहिए। तो तीस का जो सही आंसर होगा वो ए होगा। इकतीस का देखिए डायरी से कितने शब्द बनाए जाते हैं, डायरेक्ट फैक्टोरियल फाइव कर दीजिएगा तो 120 के समथिंग आएगा, तो इसमें कोई ऑप्शन नहीं है, इसका सही ऑप्शन ई हो जाएगा। बत्तीस का और सही ऑप्शन जो है सतहत्तर है। तैंतीस का आपका जो सही ऑप्शन है ये चार सौ अट्ठाईस है, काफ़ी आसान है। इसका दोनों का डिफरेंस निकालते जाइएगा, फिर जो डिफरेंस आएगा उसका डिफरेंस निकालते जाइएगा तो एक क्रम मिलेगा, उसी क्रम पे आगे बढ़िएगा तो आपका चार सौ अट्ठाईस आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसका जो है चौंतीस का आंसर आपका बी होगा और पैंतीस का आंसर आपका एक आयत का क्षेत्रफल तीस वर्ग सेंटीमीटर है, परिमाप ट्वेंटी सिक्स किलोमीटर, ये हिट एंड ट्रायल से भी कोई बना सकता है, दस और तीन होगा, ठीक है। एक दुकानदार किसी वस्तु को दस परसेंट की छूट देता है, अंकित मूल्य पर चार सौ है, यदि दस परसेंट जी एस टी लेता है तो वस्तु का अंतिम मूल्य होगा तीन सौ छियानवे रुपया। अगला प्रश्न है, निम्न में से तार्किक और सार्थक क्रम में इनको सजाना है। तो इस उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, अध्यक्ष, प्रधानमंत्री, फिर आपके हैं यहाँ पे सांसद, तो आप सजाओगे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, अध्यक्ष, सांसद, तो ये आपका इसका कौन सा हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका दो एक चार तीन पाँच, ठीक है, सी हो जाएगा आंसर। रेशमा अपनी संपत्ति का एक चौथाई एक धर्मार्थ संगठन में ये एक चौथाई सबको देगी, प्रत्येक बच्चों को मिलने वाली संपत्ति का भाग है एक चौथाई, अड़तीस का बी हो जाएगा, ठीक है। आ, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? प्रत्येक वर्ग एक समचतुर्भुज होता है, प्रत्येक वर्ग एक आयत होता है, प्रत्येक समचतुर्भुज एक समानांतर चतुर्भुज होता है, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं है। तो ये तो तीनों सही है, तो असत्य फाइंड आउट करना है तो कोई गलत नहीं है, तो सही आंसर जो है ई होगा। देखिए इस क्वेश्चन का आंसर मेरे हिसाब से ई होना चाहिए, उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि मैं काफ़ी कोशिश करा कि तो इन मतलब ए बी और सी में से कोई ऑप्शन मेरे को मिला नहीं, हो सकता है कि मैं गलत भी हो सकता हूँ किसी पॉइंट पे। यदि आपको एग्जैक्ट पता है तो नीचे कमेंट करके बताइए, अदरवाइज बीपीएससी तो इसे बताएगा ही। देखिए भारत में जिला स्तर पर उपभोक्ता विवाद निवारण संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो ये पहला ही जो है जिला फोरम उन शिकायतों पर विचार करता है जहां वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य पचास लाख रुपए से अधिक नहीं होता, ये बीस लाख है, परिसीमा जो है इसकी ट्वेंटी लाख है, ठीक है। और सरकार यदि उचित लगे तो जिला फोरम की दो मतलब एक से अधिक जिला फोरम की भी स्थापना कर सकती है। जिला फोरम के सदस्यों में एक महिला भी होती है, ये अनिवार्यता होती है। तो इसका सही ऑप्शन मेरे हिसाब से ए होना चाहिए, ए होगा, ठीक है। एक पंचायत समिति किस स्तर पर पंचायती राज संरचना की संचालन करती है, सबको पता है हमारे यहाँ ब्लॉक स्तर पे करती है। बयालीस का ए हो जाएगा, ठीक है।
अब अगला क्वेश्चन तैंतालीस, निम्न में से किसे समुदाय विकास के पहले कार्यक्रम के रूप में स्थापित किया गया था? तो देखिए जो समुदाय विकास क्रम का विकास कार्यक्रम जो है लागू किया गया था ना, तो बाद में ये और मतलब मतलब कंसीडर किया गया कि इसे पूरे देश में भी लागू करना चाहिए। तो राजस्थान वगैरह इन इलाकों में लागू किया गया था, तो फिर पूरे देश में इसको विस्तृत करने के लिए राष्ट्रीय विस्तार सेवा उन्नीस सौ तिरपन में लाया गया, ठीक है। तो मेरे हिसाब से इसका सही ऑप्शन जो है तैंतालीस का बी होगा। चौवालीस अनुच्छेद चौदह में लिखा हुआ कानून के समक्ष समता जो है काफ़ी आसान है, आ, ब्रिटेन से लिया गया था। भारतीय संविधान को बनाने में कितना समय लगा? दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। राज्य का मंत्री परिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? सामूहिक रूप से ऑब्वियस विधानसभा के प्रति जिम्मेदार होता है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। तिहत्तरवां संशोधन के बाद विकेंद्रीकरण किया गया, ऑब्वियस डिसीजन मेकिंग प्रोसेस का विकेंद्रीकरण किया गया, इसको डिसेंट्रलाइज किया गया। पूर्ण व्यवस्था का विकेंद्रीकरण किया गया कि सारी पूर्ण व्यवस्थाएं एक ही जगह पे ना हो। प्रशासनिक शक्तियों का विकेंद्रीकरण किया गया। ये तीन जो है, तीसरा न्यायिक शक्तियों का विकेंद्रीकरण नहीं किया गया, एकीकृत न्यायिक प्रणाली है हमारे यहाँ, तो ऐसी न्यायिक शक्तियों का कोई विकेंद्रीकरण नहीं है। तो कौन से सही हैं? तो एक, दो और चार सही ऑप्शन सी होना चाहिए मेरे हिसाब से। अड़तालीस नंबर राज्यसभा में प्रतिनिधित्व शामिल है। भारत के राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्य ऑब्वियस, नागरिकों द्वारा चुने गए सदस्य, ये गलत है, सीधे नहीं चुने जाते हैं, अप्रत्यक्ष रूप से नागरिकों द्वारा उनके प्रतिनिधियों के माध्यम से चुने जाते हैं। तो ए और सी सही है, उपयुक्त में से एक से अधिक। इस बार काफ़ी बढ़िया काम किया है, जो दोनों क्वालेशन था, उपयुक्त में से एक से अधिक और उपयुक्त में से कोई नहीं, दोनों को अलग अलग कर दिया है। ये भी काफ़ी ट्रिकी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किसका संबंध भारत के सर्वोच्च न्यायालय से है? और देखिए कॉलेजियम प्रणाली का है ऑब्वियस, अपीलीय क्षेत्राधिकार, मूल क्षेत्राधिकार, उपयुक्त में से एक से अधिक, तीनों हैं तो उपयुक्त में से एक से अधिक डी हो जाएगा, ठीक है। तो ये चुनाव लड़ने के, पंचायती राज संस्थाओं में चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु सबको पता है ट्वेंटी वन ईयर्स होता है। दो हज़ार बीस दो हज़ार बाईस के लिए सबसे कम महिला कार्यबल भागीदारी दर कितने परसेंट बिहार में दर्ज करी गई? काफ़ी बार मैंने बताया था करंट अफेयर्स का जब डिस्कशन किया था, चार परसेंट ग्रामीण क्षेत्रों में और साढ़े छः प्रतिशत शहरी क्षेत्रों में। अधिकतम कर उद्योग किस जिले में? देखिए मेरे हिसाब से पूर्णिया होना चाहिए, I am not confirm on this question. आप नीचे कमेंट करके बताओ यदि आपको लगता है कि इसका आंसर जो है डिफर कोई डिस्ट्रिक्ट होगा, ठीक है। इसकी चर्चा हमने कई बार करी है। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे पाँच के अनुसार बिहार में सेक्स रेशियो की बात करी गई है कि 2015 मतलब जब चार चौथा आया था तब कितना था और जब पांचवा आया तब कितना हो गया, तो पांचवा में दस सौ नब्बे हो गया, चौथा में दस सौ बासठ था। तो देखिए कितना एनालिटिकल है, यदि आप एकदम से फैक्ट्स को ही रटा होगा कि चलो हम 2020 और 22 का ही निकाल लेते हैं, तो वो क्या करेंगे फिर मतलब उनको ये कंफर्म नहीं है ना, निगेटिव मार्किंग है। अब ये जब निगेटिव मार्किंग रहती है तो डर बहुत लगता है। ऑब्वियस कोई कंसिडर कर सकता है, रिस्क ले सकता है कि दस सौ नब्बे मार दो, बट एनालिटिकल अप्रोच के साथ आप डेटा एनालिसिस भी करोगे ना, फैक्चुअल एनालिसिस, तो वो आपके लिए जो है काफ़ी बढ़िया लाभदायक सिद्ध हो सकता है। चौवन नंबर क्वेश्चन कह रहा है सकल घरेलू उत्पाद जीएसडीपी में वृद्धि दर 2.5 फीसदी के बराबर रही। निम्न में से कौन सा एक बिहार की अर्थव्यवस्था के मामले में सही है? देखिए, अब अर्थव्यवस्था का व्यावसायिक ढांचा ऊपर से स्थिर है, आ, ये गलत है बिहार की अर्थव्यवस्था का, क्योंकि मतलब तेज ग्रोथ इकोनॉमी में से एक है बिहार की जो इकोनॉमी है। भारत में सबसे कम विकास दर में से एक है, ये दोनों एक दूसरे के विरोधाभास हैं, तो ये गलत ही हो गया। बिहार में अधिकतर प्राथमिक वस्तुओं का उत्पादन होता है, तो देखिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए प्राइमरी गुड्स वे होते हैं जो डायरेक्ट कंज्यूम कर लिए जाते हैं या उनका उपयोग जो है प्रोडक्शन में किया जाता है, तो प्राथमिक वस्तुओं का उत्पादन होता है अधिक हम हमारे राज्य में। तो मतलब इसका हाँ, पचपन का हो जाएगा आपका सी। देखिए सब्जी पूरे देश में 90 परसेंट सब्जी का योगदान होता है, फलों में आठ फीसदी का योगदान होता है, तो बहुत सारी चीज़ें प्राथमिक वस्तु में आएंगी, तो बिहार में सबसे अधिक प्राथमिक वस्तु का उत्पादन होता है। अगला प्रश्न है सेज, एस ई जेड है ना, सेज अधिनियम 2015 के उद्देश्य क्या हैं? तो देखिए अतिरिक्त आर्थिक गतिविधियों का उत्पादन, इस बार इकोनॉमी का भी क्वेश्चन काफ़ी बढ़िया से डाला है, काफ़ी अच्छा ओवरऑल पेपर है, पेपर में कोई कहीं कोई मिस्टेक नहीं है, पेपर का स्टैंडर्ड बीपीएससी ने मेंटेन किया, ऐसा लग रहा है कि हाँ बीपीएससी का पेपर है, चीज़ें वही हैं, आसान आसान सी चीज़ें, बट एनालिटिकल अप्रोच के साथ जो पूछा है ना, मैं कह रहा था बच्चों से तो बच्चों को मजाक लग रहा था। इवन if मैं सिक्सटी सेवेंथ मेंस का प्रिपरेशन करा रहा था बच्चों को, तो उसमें जो नए नए बच्चे होते हैं ना, उनके साथ एक दिक्कत ये होती है कि कुछ बच्चे ओवर कॉन्फिडेंट होते हैं। तो मैंने ऐसे लिखा था कि 5G technology पे ऐसे लिखिए, या कोई एक टॉपिक था जिसमें मैंने पूछा था कि ऐसे लिखें, तो उन्होंने कहा था सर ये बीपीएससी के मतलब बीपीएससी इस हिसाब से क्वेश्चन ही नहीं पूछता है, उन्होंने क्वेश्चन कर दिया। तो मतलब कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो एक लकीर खींच दी गई है ना, उस लकीर पे ही चलने की कोशिश करते हैं। तो my dear friend, I would like to make you confirm that कि अभी जो है यूनिवर्सल हो रही हैं चीज़ें, ठीक है, सार्वभौमिक हो रही हैं, तो अपने अप्रोच में जब मल्टी डायमेंशनल अप्रोच नहीं अपनाओगे तो दिक्कत हो सकती है। और सीधे सीधे एक लेख पे एक क्वेश्चन पूछा था 68 बीपीएससी, 67 बीपीएससी मेंस में। अब, अब एक बात बताओ, अब 68 में तो पूरा जीएस थर्ड पेपर जो है पूरा एसए का ही पूछ दिया 300 मार्क्स का, तो अब क्या करें करोगे, ठीक है ना। तो ये चीज़ें हमेशा जो है एनालिटिकल अप्रोच के साथ पढ़ोगे, समझ के पढ़ोगे, दिमाग को ऑपरेट करके पढ़ोगे, तो चीज़ें आपके लिए काफ़ी आसान रहेंगी। और we are happy to announce that we are going to start sixty eight BPSC mains preparation since sorry for from fourteen Feb two thousand, मतलब um, मंगलवार से 2022 काफ़ी है। इसमें GS first paper, GS second paper, GS third paper, पूरा डायनेमिक अप्रोच के साथ बदलते ट्रेंड के अनुसार। सेकंड पेपर में काफ़ी चीज़ें मैंने पढ़ाई थी, सीधे सीधे क्वेश्चन पूछा था। कई बार तो जो मैंने टॉपिक अलग अलग करके पढ़ाया था, तीनों मिला के पूछ दिया था, तीन तीन टॉपिक, चार चार टॉपिक मिला के। तो ये चीज़ें हमने काफ़ी ज़्यादा सफलता हासिल करी, बहुत बच्चे हमसे जुड़ के हैप्पी हैं। तो if you want to join our program then you can call on, मात्र थर्टी फाइव हंड्रेड जो है इसका फ़ी है, ठीक है, पैंतीस सौ रुपये मात्र इसका फ़ी है। If you want to join us then you can call and WhatsApp on, ये नंबर है हमारा संतानवे एक सौ सत्तर अंठावन आठ सौ पाँच, ठीक है। आप हमारे Telegram group में मैंने शेयर कर दिया, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram group है, या आ, हमारे कम्युनिटी टैब पे या हमारे चैनल कम्युनिटी टैब पे जाइएगा, वहाँ पे सारी चीज़ें डिस्क्रिप्टिव लिखी गई हैं। तो इस पे आप नंबर पे कॉल करके या व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हो। एक और नंबर है अंठानवे दस तिरसठ अट्ठासी जीरो पाँच, इस नंबर पर भी कॉल करके आप जानकारी ले सकते हो, ठीक है। तो ये है कि अतिरिक्त गतिविधियों का उत्पादन, वस्तु एवं सेवाओं के निर्यात को बढ़ावा, रोजगार निर्माण, तो तीनों होंगे, इसका सही आंसर बी होगा, ठीक है। कृषि विपणन प्रणाली में सुधार के लिए भारत सरकार द्वारा अपनाया गया नीतिगत उपाय है। काफ़ी डायनामिक, काफ़ी एनालिटिकल, बट आसान है। पीडीएस भी इसमें आता है, एमएसपी भी आता है, बफर स्टॉक का रखाव भी आता है, बहुत सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है। पूरा एक क्लास इस पर डिस्कशन किया जाता है, किया जा सकता है कृषि विपणन प्रणाली पे। और आप देखोगे कि इस बार सिक्सटी सेवन बीपीएससी मेंस में भी इकोनॉमी जो है पूरा बिहार ओरिएंटेड था, और इस क्वेश्चन में भी जो बिहार का क्वेश्चन पूछा गया ना, काफ़ी स्टैंडर्ड क्वेश्चन पूछा गया है, और इकोनॉमिक स्पेशली इकोनॉमी से रिलेटेड, ठीक है। तो आप अपना थोड़ा सा प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी चेंज करो और वैसी जगह पे आप कोचिंग लो। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप हमसे ही जुड़ो, जहाँ पे डायनामिज्म हो my dear friend, ठीक है। आपको समझाने की कोशिश करी जा रही है। अब मॉडल आंसर से काम नहीं चलेगा, मॉडल आंसर से काम नहीं चलेगा। ऑब्वियस आप प्रैक्टिस करते हो थ्रू मॉडल आंसर, बट केवल मॉडल आंसर रेडीमेड चीज़ों से काम नहीं चलेगा। एसए का जो पेपर है ना, काफ़ी ज़्यादा डायनेमिक है, और एसए कोई कह दे कि एक जगह पे पढ़ा दूंगा मैं एक टॉपिक, वहीं से आप लिखोगे तो वहीं से लिखोगे तो सौ में से आपको तीस नंबर बीस नंबर मिलेगा। इतना मैं डिट्टो बता रहा हूँ, एसए का कैरेक्टर मुझे बहुत अच्छी तरीके से पता है, दस बारह साल के एक्सपीरियंस सहेज के आपके साथ बता रहा हूँ, ठीक है। तो अब जो है डायनेमिज्म है, जहाँ पे डायनेमिक अप्रोच हो, जहाँ पे आ, मतलब अच्छे टीचर हो, वहाँ पे आप ज्वाइन करो। नॉट मैं आपको इंसिस्ट करूँगा कि मेरे यहाँ ही अभी हम, हम जो है परसों से क्लासेस डालना शुरू कर देंगे। आप और हमारा डेमो क्लास देखो, मटेरियल देखो, अच्छा लगे तो हमसे ज़रूर ज्वाइन करो, ठीक है। अगला प्रश्न है, किस समिति ने प्रतिस्पर्धा अधिनियम दो हज़ार दो को अधिनियमित करने का सुझाव दिया था? एस बी एस राघवन समिति ने, ठीक है। अगला प्रश्न है, देखिए ये धूसर क्रांति उर्वरक, गुलाबी पिंक रेवोल्यूशन ये प्याज का उत्पादन, रजत क्रांति अंडे का उत्पादन, लाल क्रांति टमाटर और मांस का उत्पादन। तो आपका 59 का हो जाएगा एक हजार ये बी, ठीक है। अगला का कौन सी पंचवर्षीय योजना मानव संसाधन विकास पर केंद्रित थी? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन सी पंचवर्षीय योजना जो है मानव विकास पे केंद्रित थी? तो ये सेवेंथ पंचवर्षीय योजना थी my dear friend, ठीक है। सेवेंथ पंचवर्षीय योजना थी जो मानव विकास पे, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट पे टोटल केंद्रित थी। तो ये इसमें से कोई नहीं होगा उपयुक्त, ई जो है सही आंसर है। भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य ने अप्रैल से सितंबर 2022 के दौरान उच्चतम प्रत्यक्ष विदेशी निवेश इक्विटी के रूप में प्राप्त किया? कर्नाटक, ठीक है। अगला प्रश्न है, किस बजट में वित्त मंत्री ने उदारीकृत विनिमय दर प्रबंधन प्रणाली की घोषणा करी? आप सभी को पता होगा 1992 में लाया गया था, ठीक है। तो बजट जारी किया जाता है इस साल और अगले साल को मिला के, जैसे हमने बजट हम क्या पढ़ेंगे, सेंट्रल बजट 2023 और 24, तो इसका सही आंसर इक्यानवे बानवे नहीं होगा, इसका आंसर होगा यूनियन बजट बानवे तिरानवे, ठीक है। पंचवर्षीय योजना के उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन थे? विकास, आधुनिकीकरण, आत्मनिर्भरता, साहित्य तो ऑब्वियस नहीं होगा, तो एक दो तीन इसका सही आंसर होगा। तो इसमें एक दो तीन कुछ भी नहीं दिया है तो एक से अधिक हो जाएगा। अच्छा देखिए, यहाँ पे बहुत सारे लोग ना यहाँ पे गलतियां कर देंगे। यहाँ पे करेंगे क्या कि वो आ, मतलब ये पूछ रहा है कि निम्न में से कौन सा ये जो दिया हुआ है पंचवर्षीय योजना के बारे में सही नहीं है। केवल एक दो उनको लगेगा कि ये ऑप्शन के बारे में डिस्कशन कर रहा है, लेकिन ये इसके बारे में डिस्कशन कर रहा है, तो ऑब्वियस इसमें एक दो तीन फैक्टर तो इंक्लूड है ना, तो उपयुक्त में से एक से अधिक होगा, ठीक है। बहुत बच्चे इसी में कहेंगे अरे इसमें से तो कोई नहीं होगा, उपयुक्त में से कोई नहीं होगा, मार दो, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब बच्चों का होता है, मानसिकता होती है, डेविएट कर जाते हैं बच्चे, गलतियाँ कर देते हैं। गरीबी रेखा निर्धारित करने के लिए कौन सा आ, मतलब संगठन सर्वेक्षण करता है? एनएसओ करता है, एनएसएसओ करता है, ठीक है। जनरली ये आपके लूसेंट में भी आ, देता है ये सारी चीज़ें, फैक्ट्स, तो आप आराम से कर सकते हो, ठीक है। देखिए 69 का जो है मैं कंफर्म नहीं हूँ, मैंने छोड़ दिया है, नीचे कमेंट करके बताओ आप यदि आपको पता हो तो, ठीक है। नमक सत्याग्रह के दौरान बिहार के लोगों ने नमक बनाने के साथ साथ सरकार के विरुद्ध किस प्रकार का विरोध करने का विकल्प चुना? तो आपको सभी को पता है चौकीदारी कर लगाया जाता था, लेवाइड किया जाता था उसी के विरोध में, तो इसमें कुछ नहीं होगा, इसमें कुछ दिया हुआ नहीं है उसके बारे में, तो उपयुक्त में से कोई नहीं। श्री कृष्ण सिंह द्वारा गठित बिहार के निर्वाचित सरकार ने फरवरी 1938 में किस कारण से आ, इस्तीफा दे दिया। आप सभी को पता होगा कि तत्कालीन वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो ने बिना भारतीयों के कंसेंट के जो है द्वितीय विश्व युद्ध में भारत को झोंक दिया, ठीक है। तो इसके वजह से सारे लोग जो है इसके अगेंस्ट हो गए और सात प्रांतों से जो है कांग्रेस की गवर्नमेंट ने जो है इस्तीफा दे दिया। और वही मेन कारण था कि श्री कृष्ण जी के द्वारा गठित बिहार में निर्वाचित सरकार ने भी इस्तीफा दे दिया, ठीक है। तो उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है, ये सारे ऑप्शन नहीं होंगे, ध्यान में रखिएगा। <clears throat> किसने चंपारण सत्याग्रह के दौरान बिहार में गांधी जी की जान बचाई थी? बतख मियां ने बचाई थी। असहयोग आंदोलन के दौरान किसने बिहार में किसानों की अगुवाई की? स्वामी विद्यानंद। रिपीटेड प्रश्न है। प्रथम बार संघर्ष के तरीकों के रूप में स्वदेशी एवं बहिष्कार, आपको सबको पता है बंगाल विभाजन के समय स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन अपनाए गए थे। 1906 में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में भारत के लिए स्वराज का झंडा किसने फहराया था? दादा भाई नौरोजी ने। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान भारतीय राज्यों, कश्मीर, निजाम के हैदराबाद, ये सब लोग ना प्रजामंडल आंदोलन चला रहे थे, ठीक है। तो ये प्रजामंडल आंदोलन इसका सही आंसर होगा। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? वर्ष 1921 में महात्मा गांधी को गिरफ्तार कर लिया गया था। चौरा चौरी कांड के कारण महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन से हाथ खींच लिया, सही है। गांधी जी ने अपना पहला प्रमुख सार्वजनिक भाषण बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में दिया था, ये भी सही है। उपयुक्त में से एक से अधिक सही नहीं है, मतलब गलत कौन सा है? तो इसमें गलत हो जाएगा ए, क्योंकि मान लीजिए चौरी चौरा कांड जब 1922 में ये सब हुआ, उसके बाद असहयोग आंदोलन स्थगित हुआ, उसके बाद गांधी जी को गिरफ्तार किया गया था 1921 में नहीं, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। अबुल कलाम आजाद के द्वारा किस पत्रिका को संबा, आ, मतलब संपादित किया गया? अल हिलाल को, ठीक है, अल हिलाल को। 19वीं शताब्दी के अंत में इतिहास के अध्ययन ने भारत में राष्ट्रीयता की भावना पैदा करने में किस प्रकार मदद की? ब्रिटिश शासन के तहत दयनीय स्थितियों को बदलने और संघर्ष करने के लोगों के आग्रह करके, गलत। इतिहास की पुनर्व्याख्या करके अंग्रेजों द्वारा भारतीयों को पिछड़ा, आदिम और खुद पर शासन करने में असमर्थ के रूप में चित्रित करने का खंडन करके, ये भी सही है, ये सही है। और सी, भारत में गौरवशाली अतीत के बारे में लिखकर उनके और लोगों के उपलब्धियों पर गर्व कराने का आग्रह करके, तो बी और सी होगा, इसका सही आंसर डी होगा, ठीक है। नगरों में असहयोग आंदोलन के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन जो है सही नहीं है? तो देखिए आंदोलन में केवल ऊंची जातियों अमीर जातियों ने भाग लिया, गलत, असहयोग आंदोलन में तो ये पहला ही गलत है, तो ये ऑप्शन ए और बी तो दोनों गलत हो जाएगा, ठीक है। मद्रास की जस्टिस पार्टी द्वारा काउंसिल चुनाव का बहिष्कार किया गया। हजारों छात्रों ने सरकारी नियंत्रण वाले स्कूल को छोड़ दिया, प्रधानाध्यापकों और इस्तीफा दे दिया, वकीलों ने अपनी प्रैक्टिस छोड़ दी। तो 76 का मेरे हिसाब से जो है, मेरे हिसाब से काउंसिल मद्रास की जस्टिस पार्टी के द्वारा काउंसिल के चुनाव का बहिष्कार किया गया था, दो और तीन होगा, इसका सही आंसर सी होना चाहिए, ठीक है।
एक सन्यासी जो फिजी में एक गिरमिटिया मजदूर के रूप में काम करने के, ये रिपीटेड तुलसीदास रामायण की एक प्रति लेकर आया था, जिसने वहाँ की ग्रामीण छात्राओं को छंद सुनाता था। यहाँ जिस किसान नेता का जिक्र है वह है बाबा रामचंद्र। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। ऑल इंडिया हरिजन संघ की स्थापना 1932 में किसके द्वारा की गई? महात्मा गांधी के द्वारा। बीस फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रधानमंत्री एटली ने भारत से ब्रिटिश शासन को कब तक वापस लेने की घोषणा की? जून 1948। काफ़ी फैक्चुअल क्वेश्चन है, आसान आसान से हैं, कुछ इसमें एनालिटिकल भी हैं, कुछ फैक्चुअल भी हैं। स्वराज दल की स्थापना बिहार में किसने करी थी? श्री कृष्ण सिंह ने करी थी स्वराज दल की स्थापना। अगला प्रश्न इक्यासी नंबर प्रश्न पे आते हैं कि किसने हुमायूं हुमायूं को यह प्रस्ताव दिया कि यदि उसके बंगाल पर अधिकार करने दिया गया तो वो बिहार को समर्पित कर देगा और 10 लाख दिनार की वार्षिक श्रद्धांजलि जो है अर्पित करेगा। तो ये था शेर खान। अगला क्वेश्चन बिरासी नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। विक्रमशिला विश्वविद्यालय किसके द्वारा स्थापित किया गया था? ऑब्वियस आप सबको पता है, रिपीटेड प्रश्न है, धर्मपाल के द्वारा। इनमें से बिहार के प्रथम राज्यपाल कौन थे? सर जेम्स डेविड सिप्टन थे बिहार के प्रथम राज्यपाल। ठीक है, अब आते हैं चौरासी नंबर प्रश्न पे। Mahatma Gandhi and Bihar some reminiscences के लेखक कौन है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। बिहार का सबसे पुराना गिरजाघर कौन सा है? पादरी की हवेली। ठीक है, दिवंगत अभिनेता कुमुदलाल गांगुली जिन्होंने एक मंचीय नाम अशोक कुमार से भी जाना जाता है, जन्म बिहार के किस जिले में हुआ था, किस शहर में हुआ था? तो आपका छियासी का हो जाएगा सी, भागलपुर के हैं थे ये। प्राचीन काल में गंगा के दक्षिणी क्षेत्र को क्या बोला जाता था? मेरे हिसाब से तो ये मगध होना चाहिए, पता नहीं इसका सही आंसर मेरे हिसाब से ई होना चाहिए। ठीक है, भारतीय उपमहाद्वीप में लोगों का पर, लोह सॉरी लोहे का प्रयोग कब हुआ? देखिए ये लगभग 1300 बीसी में हुआ सब। ठीक है, 1300 बीसी के आसपास। इसमें कोई ऑप्शन सही नहीं है, तो इसका सही ऑप्शन जो है ई हो जाएगा। दूसरी शताब्दी के आसपास रचित संस्कृत के शिलालेख के अनुसार सुदर्शन झील एक कृत्रिम जलाशय की मरम्मत किसने की? रुद्रदमन ने की। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीटेड है, कई बार पूछा जा चुका है। झांसी के बाद देवगढ़ का मंदिर और इलाहाबाद के पास गढ़वा मंदिर में बनी मूर्तियां जो है किस कला के महत्वपूर्ण अवशेष हैं? देखिए देव देवगढ़ मंदिर का तो नहीं पता, सॉरी झांसी के पास देवगढ़ का मंदिर और गढ़वा मंदिर। देखिए गढ़वा मंदिर तो श्योर जो है डिटो या गुप्त काल का माना जाता है इसे, तो ऑब्वियस ये जो है गुप्त काल से रिलेटेड है, तो इसका सही ऑप्शन जो है बी होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किस युग में आ, किस युद्ध में मुख्य विरोधियों का सही उल्लेख नहीं किया गया है? पानीपत का द्वितीय युद्ध टीपू सुल्तान और मराठों के बीच नहीं, ऑब्वियस नहीं लड़ा गया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दिल्ली सल्तनत के दौरान मुकद्दम या चौधरी पद का इस्तेमाल ये किसके लिए किया जाता था? राजस्व अधिकारी होते थे या। ठीक है, तबकात अकबरी जिसने कभी कभी अब्दुल फजल के अकबरनामा से अधिक विश्वसनीय माना जाता है, किसके द्वारा जो है लिखा गया था? तो ये निजामुद्दीन अहमद के द्वारा लिखा गया था। इनमें से किस प्रसिद्ध शासक ने अपनी माता के नाम पर विजयनगर के पास नागालापुरम में उपनगरीय बस्ती की स्थापना करी? तो कृष्णदेव राय ने करी, ठीक है। अगला प्रश्न है 1940 में, माफ कीजिएगा, 1940 में पटना महा पटना महिला महाविद्यालय की स्थापना निम्नलिखित में से किस समाज के द्वारा करी गई? तो सिस्टर्स ऑफ एपोस्टोलिक कॉमरेल के द्वारा करी गई, ठीक है। इसका सही आंसर ए होगा। इनमें से किसने 1947 में भारत और पाकिस्तान के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा खींचने स्थापित की गई नेतृत्व किया? सिरिल सर सिरिल रेडक्लिफ जो थे इसके अध्यक्ष थे। किस आ, किसने बंगाल में महालबारी बंदोबस्त जो है आ, की प्रणाली शुरू करी थी? तो ये थे आपके हॉल्ट मैकेंजी ने करा था, ठीक है। आगे बढ़ बढ़ते हैं। 1940 में विनोबा भावे ने व्यक्तिगत सत्याग्रह आरंभ किया पवनार महाराष्ट्र से, ठीक है। 1918 में मांटेगो सुधारों पर कांग्रेस ने एक महत्वपूर्ण रुख अपनाया, जिसके कारण पुराने उदारवादी अवशेष टूट गए, जैसे सप्रू जयकर चिंतामणि, जिन्होंने गठित किया। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडियन नेशनल लिबरल फेडरेशन का गठन इन्होंने किया था। कैबिनेट मिशन निम्न में से किसके लिए भारत भेजा गया था? ऑब्वियस सत्ता हस्तांतरण के लिए, संवैधानिक व्यवस्था तैयार करने के लिए। इसका सही ऑप्शन जो है बी होना चाहिए, केवल दो। पाकिस्तान जिन्ना की मांग नहीं, राष्ट्रीय सरकार की स्थापना के लिए नहीं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। आ, कई बार रिपीटेड है, कई बार मैं बताया हूँ और बहुत सारे बच्चों ने कई स्रोतों से पढ़ रखा होगा। पहला तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र बिहार में किस स्थान पर बनाया गया? दरभंगा कदीराबाद में बनाया गया, दरभंगा के कदीराबाद में, ठीक है। उन्नीस सौ सॉरी दो हज़ार उन्नीस और 2020 के आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार यहाँ पे पूछा गया है कि किस जिले में प्रति व्यक्ति आय जो है सबसे कम है? तो शिवहर ऑब्वियस 102 का आपका बी हो जाएगा, ठीक है। 2020-21 के लिए नीति आयोग एसडीजी रिपोर्ट के अनुसार बिहार राज्य का स्कोर जो है कितना रहा? तो 100 में से बावन था इसका स्कोर, ठीक है। अगला प्रश्न है, खेलो इंडिया महिला टूर्नामेंट में पहली बार किस खेल को शामिल किया गया? तो ये ट्राई साइकिलिंग को शामिल किया गया। मैंने बताया भी था, मैंने करंट अफेयर्स जो शेयर किया था उसमें बताया भी था। निम्न में से किसे अगस्त 2022 में भौगोलिक संकेतक के रूप में टैग किया गया है? मिथिला मखाना को हाल ही में टैग किया गया है, ठीक है। निम्न में से किसे वर्ष 2022 में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया? तो ये था लंगट सिंह कॉलेज के खगोलीय वेधशाला, ठीक है। अगला है बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान द्वारा 2020 में व्यापार करने में आसानी में बिहार के ने 36 राज्यों में कितनी रैंक हासिल करी थी? तो ये बिहार ने 21वीं रैंक हासिल करी थी, तो 21वीं इसमें नहीं है, सही ऑप्शन जो है इसका 107 का ई हो जाएगा। 28 नवंबर 2022 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा गंगा जल आपूर्ति योजना का उद्घाटन किया गया राजगीर से। निम्न में से किस एसोसिएशन बोर्ड ने अक्टूबर 2022 में पुरुष और महिला खिलाड़ियों के लिए समान समान वेतन की जो है यह घोषणा की? तो भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के द्वारा करी गई थी, ठीक है। पिछले 10 वर्षों में राज्य का शहरीकरण काफ़ी पूछ चुका है कि 2011 में कितना था और अब बढ़कर कितना हो गया है, तो you know that कि 2011 में 11.3 फीसदी था, अब 15.3 फीसदी के बराबर हो गया है, ठीक है। अब आते हैं my dear friend हम क्वेश्चन नंबर 111 में। निम्न में से किस केंद्रीय मंत्रालय ने हाल ही में 2022 में युवा 2.0 योजना का स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय का है, मैं कई बार बताया हूँ। गृह मंत्रालय ने नवंबर 2022 को देश की कितनी भाषाओं की फील्ड वीडियोग्राफी के साथ भारतीय मातृभाषा सर्वेक्षण कार्यक्रम को जो है पूरा किया? तो इसका जो सही ऑप्शन है वो 576 भाषाओं का है, ठीक है। आ, हाँ, निम्न में से किस समिति ने 1 जनवरी 2026 से पूर्ण पूर्ण मूल्य निर्धारण स्वतंत्रता की सिफारिश करते हुए गैस मूल्य निर्धारण पर एक रिपोर्ट पेश करी है? किरीट पारख समिति थी ये, काफ़ी इंपॉर्टेंट समिति है। आ, कई बार क्वेश्चन जो है प्रीवियसली जो है पूछते आ रहा है, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, कई सारे रिपीटेड प्रश्न हमें मिल रहे हैं। निम्नलिखित में से किस एक शहर को स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 के अनुसार 5 सितारा कचरा मुक्त शहर रैंक से जो है उसे सम्मानित नहीं किया गया है? तो इसमें भोपाल को नहीं, नवी मुंबई, सूरत को तो शामिल किया गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सूरत में स्टील स्लैग के से जो है निर्मित होने वाली सड़कों के लिए जो है पहला शहर ये घोषित हो चुका है। प्रधानमंत्री निम्नलिखित में से किस स्थान पर पहला ग्रीन फील्ड हवाई अड्डा डीनोपोलो हवाई अड्डे का उद्घाटन किए? तो ईटानगर में किए, ठीक है। फिर 116 का किस जानवर को नवंबर 2022 में भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा एक खाद्य पशु के रूप में अनुमोदित किया गया है? बताइए, ये भी गलत, हिमालयी याक को। भारत का पहला फ्लोटिंग वित्तीय साक्षरता शिविर हाल ही में इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक द्वारा निम्नलिखित में से किस स्थान पर जो है आयोजित किया गया? श्रीनगर में आयोजित किया गया, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत के राष्ट्रपति ने निम्न में से किस आईआईटी में परम कामरूप सुपर कंप्यूटर की सुविधा जो है का उद्घाटन किया? देखिए ये काफ़ी ट्रिकी क्वेश्चन है, जिनको नहीं भी आ सकता होगा ना वो भी बता देंगे। कामरूप कहाँ से? <laughs> असम से जुड़ा हुआ है ना, तो गुवाहाटी में। आठ अक्टूबर 2022 को अपनाए गए नब्बेवें भारतीय वायुसेना दिवस पर अस्सी वायुसेना के घंटे भर हवाई प्रदर्शन किया। किस स्थान पे हवाई प्रदर्शन किया? ये सुखना झील चंडीगढ़ के पास इन्होंने करा था, अपना जो भी कर्तव्य इन्होंने दिखाया था वहीं पे दिखाया था। भारत सरकार ने पोषण अभियान के तहत वर्ष के किस महीने में राष्ट्रीय पोषण माह या नेशनल न्यूट्रिशन मंथ मनाया जाता है? मार्च में मनाया जाता है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं ई होगा। चीन के तियांग अंतरिक्ष स्टेशन में हाल ही में लॉन्च किए गए अंतिम मॉड्यूल का नाम क्या है? अंतिम मॉड्यूल का नाम है मेंगटियन। निम्न में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा ज्वालामुखी है जो पिछले अड़तीस वर्षों में पहली बार जो है फूटा था? एक मतलब हाँ, पिछले अड़तीस वर्षों में पहली बार फूटा था, तो ये हो जाएगा मोना लाओ। न्यूज़पेपर का ये सारी करंट अफेयर जो है ना न्यूज़पेपर के हैं, कोई बहुत बड़े मैगजीन्स और उसके नहीं है। जो नॉर्मली डेली न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे वो भी कर ली कर लिए होंगे। इनमें से किसी हाल ही में उनके उपन्यास the seven moons of Maali Almeida के लिए 2022 का बुकर पुरस्कार मिला था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी आसान है, सुहान करुणा तिलक को मिला था। विश्व अंतरिक्ष सप्ताह 2022 की थीम क्या थी? तो विश्व अंतरिक्ष सप्ताह 2022 की थीम थी आपको अन, मतलब अंतरिक्ष और निरंतरता, सस्टेनेबिलिटी और स्पेस, ठीक है। अगला है, निम्न में से किस लेबोरेटरी ने दिसंबर 2022 में एक ऐतिहासिक नाभिकीय संलयन सफलता का जो है दावा किया? ये लॉस अलामोस नेशनल लेबोरेटरी ने करा था। कोलिंस डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर 2022 क्या था? ये परमा क्राइसिस, मतलब जब क्राइसिस कुछ ज़्यादा दिनों तक सस्टेन कर जाती है ना, उसे परमा क्राइसिस बोलते हैं। लगातार घटनाओं पे घटनाएं होती हैं जो मानवीय के लिए, मानव समाज के लिए अहित करती हैं, उसी को बोलता बोला जाता है परमा क्राइसिस। निम्न में से किस देश ने सेनेगल के साथ मिलकर कॉप ट्वेंटी सेवन का अंतर्राष्ट्रीय सूखा लचीलापन संगठन का जो है शुभारंभ किया है? तो ये है आपका स्पेन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। पहली बार आ, किस देश के दूतावास ने निहोंशु के लिए जीआई टैग का आवेदन किया है? जीआई टैग, हाँ, निहोंशु, तो इसका 128 का हो जाएगा आपका सी, जापान ने किया है, ठीक है। ये इक्विलियस जो लूनर ये एक मिशन है, ये जो है जाक्सा के द्वारा जो है इसका उप, उप सफलतापूर्वक उपयोग किया गया है। इसमें ये बताया गया है कि इस अंतरिक्ष यान को आगे बढ़ाने के लिए भाप का हमने यूज किया है। अक्टूबर 2022 में लॉन्च किए गए टेस्ला ह्यूमनॉइड रोबोट, बहुत ये चर्चा का विषय बना हुआ था, ऑप्टिमस नाम है इसका, ठीक है। सारी चीज़ें करंट अफेयर्स से ही पूछी गई हैं, जो कि न्यूज़ पेपर से अटैच्ड हैं, कोई ऐसा मैगजीन्स, तो इसीलिए मैं अब आप पे फोकस करता हूँ कि आप न्यूज़ पेपर पढ़ो, आप फैक्ट्स भी पढ़ोगे, एनालिसिस भी पढ़ोगे, और जो एसए का पेपर आ रहा है ना, और इतना डायनेमिक अब पेपर हो रहा है बीपीएससी का, तो ये सारी चीज़ों को आप आराम से जो है टैकल कर सकते हो। भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा बिहार के अधिकतम जिलों से लगती है? तो आप देखो बिहार ऐसे है, मतलब एक तरीके से आयताकार माना जाए तो या तो ऊपर लगेगी या नीचे लगेगी, ऑब्वियस ये थोड़ा सा ऐसे है ना, तो ये झारखंड में लग सकती है, ठीक है, झारखंड इसका सही आंसर होगा। निम्न में से कौन सा भागलपुर में मिर्जा चौकी की ओर रेल मार्ग में बिहार का जो है अंतिम रेलवे स्टेशन है? तो पीपरपाती रेलवे स्टेशन जो है ये अंतिम रेलवे स्टेशन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। बिहार के खनिज उत्पादन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार किए। रोहतास और कैमूर में पायराइट का सर्वाधिक भंडार है, सही है। चूना पत्थर कैमूर, भभुआ, मुंगेर और रोहतास जिलों में पाया जाता है। जमुई में सोने का भंडार एक और तीन होगा, इसका सही आंसर ए होगा, ठीक है। बिहार में बहने वाली पवित्र नदी फल्गु निम्न में से किन नदियों के संगम से बनती है? मोहाना और लीलाजन नदी के संगम से बनती है। बिहार में निम्नलिखित में से किस स्थान पर पहली बार चाय बागानों की स्थापना करी गई? तो देखिए मेरे हिसाब से मैं कंफर्म नहीं हूँ, ये ठाकुरगंज होना चाहिए, किशनगंज में है, तो इसका सही आंसर बी ही होना चाहिए, ठीक है। 136 का जो कह रहा है कि बिहार में निम्नलिखित जिलों का आरोही दशकीय वृद्धि 2001 से 2011 के अनुसार सही क्रम में जो है चुनना है, तो ये सिवान, किशनगंज और मधेपुरा इसका सही आंसर होगा। बिहार में कृषि आधारित उद्योगों में किस खाद्य उद्योग का जो है प्रभुत्व है? कृषि आधारित उद्योग में किस खाद्य उद्योग का? तो अनाज आधारित उद्योग का जो है प्रभुत्व है। अटॉक में अपनी पहली पहाड़ी सॉरी पहाड़ी यात्रा के अंत में सिंधु नदी अफगानिस्तान में जो है किस नदी से जुड़ती है? काबुल नदी से जुड़ती है, तो 138 का हो जाएगा इसका सी। निम्नलिखित में से कौन सा विश्व में सुप्रचारित वन्य जीव अभियान है जो 1973 में शुरू किया गया था? काफ़ी आसान है, यदि science and technology science and technology environment and ecology आपने पढ़ा होगा या ज्योग्राफी भी पढ़ा होगा तो लूसेंट में ये मेंशन है प्रोजेक्ट टाइगर, ठीक है। लूसेंट से भी ये क्वेश्चन सीधे। क्षोभ मंडल के बारे में कौन सा कथन सत्य है? औसत ऊंचाई लगभग तेरह किलोमीटर मानी जाती है, सबसे ऊपरी परत नहीं है, और तापमान के साथ ऊंचाई घटता है न कि बढ़ता है, ठीक है, तो सही ऑप्शन हो जाएगा ए। पैंजिया के टूटे हुए दक्षिणी महाद्वीप को क्या बोलते हैं? गोंडवाना बोलते हैं। पैंजिया और पैंथेलासा था, लॉरेंसिया ऊपर हो गया, गोंडवाना नीचे हो गया, ठीक है, गोंडवाना बोलते हैं। आर्कटिक क्षेत्र और अंटार्कटिक महाद्वीप किसके निकट स्थित है? ज्योग्राफी के क्वेश्चन लगभग आसान पूछे गए हैं, तो अमेजन बेसिन नहीं, सहारा बेसिन नहीं, उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव के, ठीक है, सही ऑप्शन जो है सी होगा।
म्यांमार के साथ भारत के किन राज्यों की सीमाएं मिलती हैं? देखिए ये क्वेश्चन डिटो प्रश्न मैंने डाला था, ठीक है, आ, तो I hope कि आप सबको पता होगा। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। 144 निम्न में से कौन सा समुद्री जैव विविधता दृष्टिकोण से दुनिया का सबसे समृद्ध क्षेत्र है जिसमें ज्वार नदबुक, समुद्र तट, निकट निकटवर्ती पर्यावरण के जंगल, समुद्री घास, प्रवाल भित्तियां, नमक दलदल और मैंग्रोव के साथ 21 द्वीप जो है शामिल है my dear friend. Mannar खाड़ी बायो रिजर्व, ठीक है। कोपेन का वर्गीकरण CWG Bihar के बारे में रिपीटेड प्रश्न है। भारत की क्षेत्रीय सीमा तट से समुद्री कितने मतलब इसका जो कितने नॉटिकल माइल तक फैली होती है, तो 12 समुद्री मील माना जाता है, ठीक है, लगभग 22 किलोमीटर के बराबर होता है। भारत में अगला प्रश्न क्या है भैया? भारत में निम्नलिखित में से कौन सी नदी घाटी कोयले के भंडारण से जो है समृद्ध है? दामोदर नदी घाटी। भारत में चीनी उद्योग के बारे में निम्न में से कौन सा कथन जो है आ, सही है? तो चीनी उद्योग दूसरा सबसे बड़ा, उत्तर प्रदेश चीनी का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है, ठीक है, ये सही है। अब महाराष्ट्र जो है देश में अग्रणी, देखिए महाराष्ट्र जो है अभी पिछले कई सालों से उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पे था, तो महाराष्ट्र जो है उत्तर प्रदेश को पछाड़ कर प्रथम स्थान पे आ गया है, तो ये भी सही है और ये भी सही है, तो ऑब्वियस ए, ए सी सही है, तो ये डी एक उपयुक्त में से एक से अधिक हो जाएगा, ठीक है। ग्रीष्म के अंत में पूर्व मानसून वर्षा होती है जो केरल और कर्नाटक के तटीय क्षेत्रों में सामान्यतः घटना है, इसे स्थानीय रूप से किस नाम से जाना जाता है? तो इसे मैंगो सावर्स बोलते हैं, ठीक है। वातावरण मुख्य रूप से किसके द्वारा गर्म होता है? शॉर्ट वेव्स आते हैं और दीर्घ तरंग जो है स्थलीय रूप से वापस आते हैं, तो दीर्घ तरंग स्थलीय विकिरण के द्वारा जो है ये जाता है। और ये जो हम आ, हमारे यहाँ आम पकता है ना, उससे पहले ही आम खाने लगते हैं, वो मैंगो सावर्स की वजह से होता है, तो दक्षिण भारत में आमों के लिए काफ़ी लाभदायक होता है। देखिए क्वेश्चन जो था ना, ये मॉडरेट टू हार्ड, कुछ क्वेश्चन आसान भी थे, काफ़ी आसान थे मेरे हिसाब से। जो कट ऑफ है, निगेटिव मार्किंग यहाँ पे अलाउ है और आपको पता है कि सीटें भी काफ़ी कम है, तो मेरा अनुसार से कट ऑफ जो है जनरल का, मेल जनरल बानवे से संतानवे के बीच जाना चाहिए। अब इसमें आप अपने कैटेगरी के अनुसार दो चार नंबर घटा उठा के कर लेना। कट ऑफ प्रेडिक्शन होता है केवल, ऑब्वियस मैंने बहुत कम छात्रों से अभी बात करी है, मेरे अनुसार प्रथमा अनुसार जो है बानवे से संतानवे प्रथम नज़रिए में ऐसा प्रतीत हो रहा है कि इसी के बीच एक दो नंबर ऊपर नीचे कर लीजिए, फ्लैक्चुएट होगा, इससे ज़्यादा नहीं जाने की संभावना है, क्योंकि क्वेश्चन काफ़ी ट्रिकी हैं, बहुत सारे लोग गलत कर दिए होंगे। टाइम टेकिंग प्रश्न था, साइंस के क्वेश्चन सॉल्व सॉरी मैथमेटिक्स के क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा दिमाग मगअप करने वाला था, रीजनिंग काफ़ी कठिन था। हालांकि मैथ्स जो थे वो आसान थे, लेकिन रीजनिंग जो था वो लॉजिकल था, मतलब दो चार मिनट का समय लेता है एक रीजनिंग, ठीक है। तो इतना रहना चाहिए। बाकी आप नीचे अपना नंबर शेयर करो कि कितना आपका नंबर आ रहा है, उसके बाद जो है हम एग्जैक्ट कट ऑफ और आगे की स्ट्रेटजी के साथ जो है हम फिर हाजिर होंगे, ठीक है। अब आप सेटल डाउन हो चुके हो 69 में, 69 बीपीएससी के लिए भी काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज आ रही है, चुनाव का सीजन है, तो आपका प्रिपरेशन जो है अप टू मार्क होना चाहिए, ठीक है। आप अभी से मेंस की प्रिपरेशन में लग जाओ। अब प्री जो है ना, देख रहे हो ना क्वेश्चन का तरीका, प्री जो है आ, अब ज़्यादा एनालिटिकल होने वाला है, तो जब आप मेंस की तैयारी करोगे तभी आपका प्री तैयार हो जाएगा होगा, नहीं तो आप केवल सोचोगे कि बुक अलग से पढ़ के प्री करूं, केवल लूसेंट पे आप लेवाइड नहीं हो सकते हो, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत सारे प्रश्न ऐसे हैं जो लूसेंट से सॉल्व भी नहीं हो पाएगा या किसी फैक्चुअल बुक से, ठीक है। आपको एनसीईआरटी प्रॉपर पढ़नी पड़ेगी या स्टैंडर्ड बुक डायरेक्ट पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो आप ऐसी स्ट्रेटजी अपना के आप मेंस का प्रिपरेशन करो। और हाँ, हमारे लिए हमसे जुड़ना चाहते हो तो ये संतानवे एक सौ सत्तर अंठावन आठ सौ पाँच जो है ये नंबर है, इस पर व्हाट्सएप कीजिए, मैसेज कीजिए, कॉल कीजिए, आप सबको जानकारी मिलेगी डिटेल फॉर्म में। और आप मेंस का प्रिपरेशन के लिए हमसे जुड़ के आप अपने प्रिपरेशन का पीस और स्टैंडर्ड दोनों में मेंटेन कर सकते हो my dear friend, ठीक है। हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।